हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. इस वीडियो में बात करेंगे fantom coin के बारे में और ये एक फंडामेंटल कॉइन है। सो आप इसमें अभी तक अगर इन्वेस्ट नहीं किए हैं या फिर इन्वेस्ट करना चाहते हैं या फिर अगर पहले से आप इन्वेस्ट भी किए हैं, सो आपको ये ये जो प्राइस है, जो करंट प्राइस यहाँ पे बहुत अच्छा खासा पोजीशन में यहाँ पे आकर के रेस्ट कर रहा है। ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो फैंटम को मतलब इथेरियम का अल्टरनेट के रूप में लाया गया था। तो इसका जो डिसेंट्रलाइज डिसेंट्रलाइजेशन, सिक्योरिटी और स्केलेबिलिटी का जो इसका जो प्रोजेक्ट में जो मेन मोटो है करने के लिए, जो कि जितने भी ये इथेरियम का जो भी ड्रॉबैक्स थे वो इसको पूरा करने के लिए इसको बनाया गया था प्रोजेक्ट। सो ये प्रोजेक्ट जो है बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है। यस, ये अभी करंटली अगर इसको देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा नीचे गिर गया है। अगर टोटल मार्केट का पहले बात कर लेते हैं कि टोटली टोटल मार्केट में क्या इशू है अभी। सो टोटल मार्केट अगर आप देखेंगे कि Bitcoin का ये चार्ट है, यहाँ पे Bitcoin का चार्ट देखेंगे तो ये हमारा रीडिंग के हिसाब से ही चल रहा है। इस जोन के अंदर में हम इसको एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यही जोन के अंदर में रहेगा और यहीं से हो सकता है तो बाउंस बैक करेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अच्छा खासा यहाँ पे एक वापस से बाउंस बैक फोर आवर कैंडल है। सो वापस से एक बाउंस बैक कर रहा है। यहाँ पे आकर के आसपास यहाँ आ सकता है, फिर यहाँ से ऊपर की ओर जाने का ये अभी इस तरह से मूव कर सकता है, वो हमारा रीडिंग है। बट देखिए अगर यहाँ से यहाँ से भी अगर ऊपर की ओर जाती है तो कोई बात नहीं, अच्छी बात है, क्योंकि एक हमें बस एक मूव चाहिए जो कि पॉजिटिव, जो मार्केट से अभी थोड़ा सा अलग मूव दे, ताकि हमें पता चलेगा कि इस मार्केट किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। ठीक है, अगर यहाँ से अगर एक मूव देता है ऊपर की ओर तो एक अच्छा पॉजिटिव मूव हम लोग को एक बड़ा मूव नज़र आ सकता है। ठीक है, यहाँ से अगर इस एरिया से देखेंगे तो करीबन ये जो बीस परसेंट का जो एरिया है, ये एरिया अच्छा खासा मूव हो सकता है। और तो उसके लिए उस टाइम क्या होता है कि ये जिस तरह के टोकन्स है जो अभी जो गिरे हुए हैं, जो कि एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट जो फॉल हुए हैं, ये सब टोकन जो आएंगे ना, इसको अच्छा खासा मूव मिल सकता है। ठीक है, आपको यहाँ पे करीबन वन एक्स टू एक्स का भी प्रॉफिट यहाँ पे हो सकता है। फैंटम में नहीं होगा, फैंटम में आपको करीबन सिक्सटी टू एट्टी परसेंट या फिर वन एक्स तक का आपको मूव आराम से आ सकता है। अगर इसका तो बात करते हैं टोटल ऑल टाइम हाई से, ऑल टाइम हाई आपका करीबन वही दो सौ तीस रुपया के आसपास होगा, दो सौ चालीस या यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ चालीस के आसपास होगा। और अभी आपका चल रहा है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़। तो आराम से ये आपको करीबन टेन एक्स का रिटर्न भी दे सकता है इन कमिंग टाइम पे, और देगा भी देगा, क्योंकि देखिए एक फुल टाइम जब मार्केट आता है, जब देखिए ये जब फॉल हुआ है यहाँ पे, देखिए जब अप गया है तो कितना जल्दी गया है, बट ये जब फॉल हुआ तो कितना लंबा टाइम इसको लग रहा है रिकवर होने में। और ऐसा होता भी, अभी ये रिकवर भी करेगा तो अच्छा खासा पोजीशन में रिकवर होने के बाद एक जब बुल मार्केट आएगा तो आपको अच्छा खासा ये प्रॉफिट ला के दे दे देगा। ठीक है, अगर आप इसका बात करते हैं कि टोटल ऑल टाइम हाई से कितना फॉल हुआ है, तो आप यहाँ पे देखिए टोटल इसका जो ऑल टाइम हाई से करीबन नाइन्टी परसेंट ये फॉल हुआ है। तो अभी आप सोचिए कि सौ रुपये का जो टोकन जो था किसी टाइम पे, वो अब दस रुपये में चल रहा है। सो इतना बड़ा जो फॉल है वो भी सिर्फ बात ये रिकवर करेगा। और ये एक फंडामेंटल कॉइन है, क्योंकि देखिएगा इस बहुत कोई ये करते हैं कि मीम कॉइन्स ऊपर जाएंगे तो हमें अच्छा खासा, यस उसमें आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होता है, बट इस टाइप का जो टोकन है ना, ये आपको कभी आपको खाली नहीं छोड़ेगा। यस, लूना जैसे कई कोई टोकन्स आते हैं कभी कभार, मतलब सौ में से एक टोकन ऐसा होते हैं, ऐसा हो सकता है आपके साथ। ठीक है, जो बड़े टोकन में जहाँ पर आप ज़्यादा बड़ बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं वो इस टाइप से आपको लॉस ला के देता है। ये होता है, ये चीज़ मार्केट, ये क्रिप्टो मार्केट है, यहाँ पे आपको पता है कि मार्केट कितना वॉलेटाइल है और कभी भी कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। बट देखिए इस टाइप का जो टोकन है जैसे फैंटम है, ठीक है, इसमें हम लोग भरोसा कर सकते हैं, ठीक है। येस, आप टेन परसेंट कुछ भी हो सकता है, बट एट नाइन्टी परसेंट तक आप इसमें कर सकते हैं। तो धीरे धीरे जहाँ जब जब आपको इसको प्रॉफिट देगा, जैसे अभी आपको यहाँ पे वन एक्स या टू एक्स का भी प्रॉफिट अगर देता है, मान के चलिए ये साठ रुपया तक चला जाता है, तो और आराम से आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। फिर वापस से जब थोड़ा सा नीचे की ओर आएगा फिर से दोबारा से आप खरीद सकते हैं। बट अभी जो आप यहाँ पे खरीद, अभी जो आप बाई इन करते हैं, अगर आप यहाँ पे बाई इन करते हैं तो आप इसको स्टेकिंग में रख दीजिए, क्योंकि आप इसको अगर दो साल का टारगेट लेकर लेके रखते हैं, स्टेकिंग में कुछ रखिए और कुछ टोकन आप अपना स्पॉट वॉलेट में रखिए। स्पॉट स्पॉट में रखने से ये फ़ायदा होगा कि जब भी आपको पैस जब भी आपको सेल करना होगा आप आराम से तुरंत सेल करके तुरंत प्रॉफिट बुक करके वापस फिर नीचे आता है तो फिर आप दोबारा से बाय कर सकते हैं। तो कुछ टोकन इस तरह से आप मैनेज कीजिए। जो फंडामेंटल्स टोकन है आपको इसी तरह से मैनेज करना होगा, तो तब आप आपके पास जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो हमेशा आपके पास बचे रहेगा और जब भी मार्केट नीचे भी आएगा तो आपको कोई डर नहीं होगा, क्योंकि आपके पास कैश हमेशा, लिक्विडिटी आप हमेशा आपके पास रहेगा उसमें वापस से एंट्री करने के लिए। तो ये ध्यान रखिए कि जब भी आपको प्रॉफिट मिलेगा आपको बुक करना जरूरी है, ठीक है। और अगर कुछ टोकन जो आप लॉन्ग टर्म के लिए रखें उसे स्टेक करके छोड़ दीजिए, ठीक है। उसको स्टेकिंग करके आप उसको लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए, वो अपने आप आपको पैसा बना के दे देगा, श्योर शॉट है, ठीक है। सो फैंटम जो है ये अंडररेटेड टोकन है, ये बहुत नीचे है। अगर मार्केट कैप में देखेंगे तो ये बहुत पीछे है। अगर टोटल सप्लाई की बात करें तो two point five five billion total supply, मतलब करंटली सर्कुलेशन सप्लाई है, और टोटल सप्लाई मैक्सिमम जो सप्लाई इसका थ्री बिलियन का है। सो यस, सप्लाई भी कम है इसमें और इसका मार्केट कैप भी कम है फिलहाल। जो अगर देखा जाए तो वो जितने भी प्रोजेक्ट्स है इसके ऊपर जो प्रोजेक्ट्स है इसके ऊपर करीबन तीस या पैंतीस प्रोजेक्ट्स है इसके ऊपर, ठीक है, मार्केट कैप का रैंकिंग के हिसाब से देखेंगे तो। सो अभी ये बहुत ही ज़्यादा डाउन स्टे, स्टेज में है। सो आप इसमें थोड़ा सा भरोसा रख करके आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं और आपको ये आराम से देखिए ऑल टाइम हाई तो ये आपको पहुंचा के ही देगा कभी ना कभी, ठीक है। ये नहीं तो इस साल तो नहीं होगा तो फिर आने वाला साल तक में अगर एक बुल रन आता है, एक मेगा बुल रन आता है, तो ये जो टारगेट है ये अपना क्रॉस करके एक ऑल टाइम हाई बनाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रिसेंट इसका ऑल टाइम हाई था, फिर नीचे आया, ठीक है। फिर देखिए इसका ऑल टाइम हाई, इसका डबल एक हाई बनाया, फिर नीचे आया, फिर अगर आप इस, इस इसी के साथ कंपेयर करेंगे तो इसका फिर एक डबल बनाया, अगर नीचे से कंपेयर करते हैं, ठीक है, डबल बनाया, तो इसी तरह से बनाता है। अगर सो सोचिए अगर यहाँ से अगर इसको क्रॉस करता है तो इसका डबल आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसका डबल तक जा करके ऑल टाइम हाई से फिर से ये फॉल कर सकता है, ठीक है। आपको इस तरह से एक अनुमान लगा सकता है। अगर डबल भी नहीं जाता तो एक एटलीस्ट इसका जो टोटल है ये ऑल टाइम हाई उसका हाफ तक तो आगे जाएगा ही, ठीक है। सो आपको इस तरह से इसमें मैनेज करना है, तो इस तरह से आपको देखना है। तो आप इसमें इन्वेस्ट किस तरह, तो अभी आप यहाँ पे एक अच्छा खासा लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर उसके धीरे धीरे अगर मार्केट नीचे भी जाती है तो आप उसको थोड़ा थोड़ा करके एवरेजिंग भी कर सकते हैं, या ऊपर भी जाता है तो एवरेज कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, क्योंकि आपके पास अच्छा खासा लमसम अमाउंट तो आपका एवरेज जो है बहुत अच्छा खासा बने रहेगा हमेशा मार्केट में।
सो गाइज देखिए ये एक फंडामेंटल टोकन है, तो आप इसमें यस भरोसा कर सकते हैं, या फिर आप इसमें थोड़ा सा और थोड़ा एक्स्ट्रा स्टडी करके अगर आपको लग रहा है कि इस तरह का प्रोजेक्ट में मुझे इन्वेस्ट करना चाहिए तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। क्योंकि अभी जो टाइम है, जो मार्केट जिस तरह का अभी सिनारियो मार्केट सिनारियो है, ये एक पूरा बेस लाइन में आ गया है। इससे नीचे अगर गिरता है तो पूरा मार्केट ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा। काहे अच्छे जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं ऑलमोस्ट ये 95 टू 96% ऑलमोस्ट गिर जाएगा। तो उतना गिरने का पॉसिबिलिटीज़ नहीं है। अगर इनकेस होता भी है तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि मार्केट में हम लोग यहाँ पे है तो उसी अगर हम लोग कर रहे देख रहे हैं तो हर पॉसिबिलिटी को देखना पड़ता है। सो अगर आपको लग रहा है कि इस तरह का प्रोजेक्ट आपको इन्वेस्ट करना चाहिए तो इस फैंटम को आप कंसिडर कीजिए अपना पोर्टफोलियो में, और कुछ अमाउंट हमेशा आपको इस तरह का प्रोजेक्ट्स में हमेशा कुछ ना कुछ होना हो, आपका पोर्टफोलियो में होना भी चाहिए ऐसा प्रोजेक्ट्स, ठीक है। ये ज़्यादा अगर भी नहीं होगा तो आपका जो भी अमाउंट अगर वन परसेंट या फिर जीरो पॉइंट फाइव परसेंट आप ऐसा ऐसा भी अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये ट्रस्ट के लिए आप लगा सकते हैं। वो आपके ऊपर है, आपका पॉकेट किस तरह से आपको मैनेज करने के लिए दे रहा है, आप उसी तरह से कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं गाइस आप लोगों को ये वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा। अगर वो कोई भी डाउट्स होगा इस प्रोजेक्ट्स के बारे में या फिर इस प्रोजेक्ट्स के बारे में तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बता सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।